दोस्तों आपका स्वागत है गूगल मैप्स के ट्रिप्स के नए एपिसोड में। हम्म, थोड़ा सा आराम से बैठ के यहाँ पर हम लोग आज lakshadweep को देखने वाले हैं। काफ़ी चर्चा में है तो ये lakshadweep हम जाएंगे आज, ठीक है, गूगल मैप्स में। सबसे पहले दोनों ही जगह जो बहुत चर्चा में है उनको देख लेते हैं। तो दोस्तों ये इंडिया, ठीक है, साउथ इंडिया, यहाँ पर ये बेंगलुरु है और कोच्चि, केरला, और जस्ट इनके यहाँ पर आगे समुद्र में आप ये देख सकते हो lakshadweep है। ये ये पूरा जो एरिया है ना, इसको lakshadweep बोलते हैं। अब इसके जस्ट आप थोड़ा सा नीचे चले जाओ यहाँ, तो दोस्तों ये मालदीव्स है, ठीक है। तो आपको पता चल गया होगा कितनी सिमिलैरिटीज़ हैं, मतलब ज़्यादा दूर दूर नहीं है, इससे थोड़ा ही दूर है। तो मतलब कि अगर आप मालदीव्स वेकेशन के लिए जाते हो तो आप lakshadweep भी जा सकते हो। इसमें आपको ज़्यादा सस्ता पड़ेगा, बढ़िया रहेगा और आप देश का पैसा देश में ही खर्च कर रहे हो, तो ये सही बात है। आइए देखते हैं कि lakshadweep में क्या क्या है। उसके बाद नीचे मालदीव्स का तो दिखाई दिया मैंने, तो शुरुआत से यहाँ शुरू करेंगे। तो ये जो सबसे पहला दिख रहा है, अब मैं आपको बता दूं कि lakshadweep में जितने भी ये आइलैंड हैं इनमें सब में लोग नहीं रहते, मतलब वो जो टूरिस्ट एक्टिविटी आप जो बोलते हो वो नहीं होती। तो देख लेते हैं फिर भी, छोटे छोटे टापू हैं ये। ये है चेरबान्यानी रीफ। अब देखो यहाँ पर, यहाँ कुछ भी नहीं है, मुझे नहीं लगता यहाँ कोई रहता होगा। यहाँ पर शायद पानी ही पानी है, थोड़ा थोड़ा सा यहाँ ये दिख रहा है। हाँ, छोटे छोटे से टापू हैं ये। अब नीचे चलते हैं यहाँ पर, ये है एक ब्रांगमोर। अच्छा, यहाँ यहाँ पर तो कोई भी फ़ोटो वगैरह कुछ भी नहीं है, मतलब यहाँ तो लोग जाते ही नहीं होंगे शायद। ये है चेतलात और बित्रा। अब ये देखते हैं, छोटे छोटे टापू का समूह है ये। हाँ, ये देखो यहाँ पर है, तो शुरुआत होती है यहाँ पर बसावत की। तो ये जो जगह है चेतलात, यहाँ गवर्नमेंट गवर्नमेंट स्कूल है, LTDC का गेस्ट हाउस है, department of light houses and light strip, Puthiyapalle, Amaravati house, PM store, Ichlemaka, Chetlat island, Chetlat. हाँ, तो एक एक करके चीज़ देखते हैं। यहाँ पर देखते हैं कि ये ये यहाँ क्या है। ये ये छः फोटो है यहाँ पर। ये क्या क्या है यहाँ पर? हाँ, वही एक्टिविटी है सब वैसे। हम्म अब ये हेलीपैड है चेतलत का, देख सकते हैं हेलीपैड है। तो मतलब ये जो पूरी जगह है ना समुद्र से घिरी हुई है। ये देखो आइलैंड है, ऐसा हेलीकॉप्टर की परछाई आ रही है। ये हेलीकॉप्टर है, चलो ठीक है। अब यहाँ पर ये फुटबॉल टर्फ है। अच्छा, यहाँ लोग फुटबॉल भी खेलते हैं। <laughs> बोले सागर भाई कैसी बात कर रहे हो, फुटबॉल तो हर जगह खेलते हैं। हाँ, ये देखो यहाँ मैच वैच की फ़ोटो है कुछ, यहाँ मैचेस होते हैं फुटबॉल के। Very nice, very very nice. हाँ, सही है, मतलब यहाँ पर लोग रहते हैं, ठीक है। ये पूरी जगह शायद रहने, ये रहने लोगों की जगह है, घर है छोटे छोटे। ये पावर हाउस स्टेशन है और ये शायद नारियल के पेड़ हैं सारे। तो ये सब स्टेशन है इनका चेटलैट में। और ये government junior basic school Chetlat, ओ गवर्नमेंट स्कूल भी है यहाँ तो। हाँ चलो ठीक है। ये देखो ये समुद्र है। अब जितना जो लाइट होता है ना कलर, उतना ये मतलब कम गहरा होता है, और ये जितना डार्क हो जाता है उतना समुद्र ज़्यादा गहरा मानते हैं उसको, है ना। तो ये तो हो गया, यहाँ कुछ है नहीं ऐसा। ये पुथिया पल्ले क्या है पता नहीं, ये क्या प्लांट है कोई? हाँ, डीसैलिनाइजेशन सैलाइनेशन प्लांट, मतलब कि पानी को खारा पानी उसका उसको ख़त्म करते हैं। ये वो प्लांट है यहाँ पर, वेरी नाइस। पीने वाला पानी बनाते हैं शायद, मेरे नाम से बता रहा हूँ, मुझे तो इतना आइडिया नहीं है। चलो ये हो गया, चेटलेट में चले गए। अब हम बित्रा में जाते हैं। बित्रा नाम की एक जगह है, बित्रा पिट्टी। देखते हैं ये कौन है भाई। अरे क्या समुद्र है, वाह वेरी नाइस। ये, ये क्या कर रहे हैं ये लोग, अरे <laughs> सुंदर है जो भी कहो, है ना। ये पिट्टी है, पिट्टी लिखा हुआ है यहाँ, पिट्टी। फोटो डाले हुए हैं लोगों ने, अच्छे अच्छे फोटो हैं, लोग हीरो बन रहे एकदम मस्ती वाले एकदम। देखो ये, ये टापू आपू पूरे यहाँ समुद्री देखने को मिलेगा मस्त आपको, है ना। समुद्री देखने आते हैं लोग। चतला देख लिया, बित्रा। अब ये क्या है, किल्तन, किल्तन, हाँ ये किल्तन देखो, ये देखो आप देख सकते हो कितना बैलेंस्ड है ये। ये शायद पानी है पूरा साइड में, और ये रहने लायक जो लैंड है वो है। बाकी ये जो आपको दिख रहे हैं ना, ये सब बादल है शायद, कोई सेटेलाइट से फोटो ली जाती है ना। तो वेद beach है यहाँ पर एक, ये वेद beach है दोस्तों। हाँ वेद beach, लोग सर्फिंग वगैरह करते हुए यहाँ पर पूरा ऐसे मस्त सर्फिंग हो रही है, ठीक है। और ये है वॉलीबॉल कोर्ट है यहाँ पर, मतलब एक छोटी छोटी दुनिया आप कह सकते हो, यहाँ पर छोटी छोटी दुनिया है। यहाँ पर काफ़ी चीज़ें दिख रही हैं किल्थन में, किल्थन में, किल्तन या किल्दन जो भी बोलो आप। फिशरीज, खैर उकाइज beach, अच्छा ये किसी का लगता है प्राइवेट beach है। डाइन इन टेक अवे, नारियल बहुत है भाई, मैं सुना है सस्ते मिलते हैं नारियल। ऐसा हो सकता है कि मेरी वीडियो देखने, ओए डॉगी, मेरी वीडियो देखने वाले लोग शायद यहाँ से हों, पता नहीं, हो भी सकता है। छोटी बच्चे फोटो, ये क्या कर रही हैं, कोई लेडी हैं जो फोटो खिंचवा रही हैं। वेरी नाइस वेरी नाइस। हाँ अब यहाँ पर फिशरीज है, किल्थन आइलैंड है ये।
दारुल सामी, फिर किल्तन पोस्ट ऑफिस। ये पोस्ट ऑफिस चलते हैं यहाँ के। यहाँ चिट्ठी विट्ठी आती होगी, यहाँ चिट्ठी विट्ठी आती होगी, आती होगी। एक इंडियन पोस्ट देखा ना, जहाँ कोई भी कोरियर नहीं पहुँचता ना, वहाँ इंडियन पोस्ट पहुँचती है। ये एक पुराना डाक पुराना डाक खाना है। वाह, ये बिजली का मीटर लग रहा है और ये तो पूरा नाइन्टीज़ और एटीज़ की वाइब दे रहा है। किसी की बाइक खड़ी हुई है। Very nice. Kilthan post office, मतलब यहाँ हम लेटर भेज सकते हैं, पूरा जाएगा वहाँ तक। हम्म। ये क्या है? वॉक वे फुटवेयर, जूते की दुकान। <laughs> पहनते होंगे ना जूते, टापू तो क्या हो गया, जूते पहनते लोग। देखो टीवी भी सब लग रहा है। कौन से ब्रांड के जूते हैं वो देखा जाए। ये कौन सा है? लूट, ये क्या है? लोटाज, लोटाज के कोई नोन ब्रांड है क्या जो हमारे यहाँ भी मिलता हो? वो देख लेते हैं एक बार। ये कौन सा ब्रांड है यार? ये तो अजीब सा ब्रांड है, कोई नोन ब्रांड तो लग नहीं रहा है। खैर जूते यहाँ, हाँ ये क्या है? सचिन पू, सचिन पू, ये क्या है? बॉन्की, बॉन्कर्स, बॉन्कर्स, हाँ कुछ ऐसा नोन ब्रांड नहीं है, ठीक है कोई बात नहीं। जूते तो जूते ही होते हैं, कोई भी ब्रांड के हो। आ, ये काफ़ी मेरे को सुंदर जगह लग रही है। और यहाँ पर पेड़ आप देख सकते हो, नॉर्मल पेड़ तो बहुत ही कम है यहाँ पर, ये नारियल के पेड़ ही ज़्यादा है यहाँ पर, इसलिए नारियल सस्ता है यहाँ पर। पब्लिक लाइब्रेरी भी है यहाँ तो, वाह, ऐसे लग रहा है कि एक अलग सी दुनिया में आ गए हैं। यहाँ का ऊपर से ही देखने में भी बहुत अलग लग रहा है। पब्लिक लाइब्रेरी की कोई फ़ोटो नहीं है, पब्लिक लाइब्रेरी में फ़ोटो लेता नहीं कोई। अच्छा ये पोस्ट ऑफिस देख लिया। ग्रैंड सुपरमार्केट देखते हैं किल्थन की, हाँ, कोई फ़ोटो ही नहीं है। अब यहाँ हम स्ट्रीट व्यू देख सकते हैं क्या? एकदम यहाँ उठा के डालते हैं, देखते हैं यहाँ पर कहाँ कहाँ का स्ट्रीट व्यू मिल सकता है। यहाँ तो कहीं का भी स्ट्रीट व्यू नहीं है, गूगल ने कहीं का भी स्ट्रीट व्यू यहाँ डाल नहीं रखा है, यहाँ पहुँचे ही नहीं है ज़्यादा, जो लोग डालते हैं उसी पे वो है। अब गूगल भी क्या करे बेचारा। बित्रा देख लिया ना हमने, बित्रा पिट्टी हाँ देख लिया। अब हम नीचे आते हैं, अब इस मेन agatti जगह है वहाँ भी देखेंगे, agatti है या क्या है देखते हैं। agatti है ना, नहीं अमीनी agatti, हाँ ये सब ना, हाँ ये क्या है? पेरुमाई पार, पेरुमाई पार, ये सब बादल हैं पता है इसके ऊपर आए हुए, और ये तो शायद पूरा डूबा हुआ है। हाँ यहाँ कोई नहीं है। यहाँ पर ना कोई एक ऐसे जनजातीय समूह या यहाँ के नेटिव जो रहने वाले लोग हैं वो भी रहते हैं। और मैंने ये तो सुना है कि अंडमान निकोबार आइलैंड में वहाँ पर एक ऐसे अभी भी ट्राइब है जो जि, जिस जिनकी जगहों पर आप नहीं जा सकते, और वो लोग ना अभी भी एकदम वैसे रहते हैं जैसे पहले ट्राइबल्स लोग रहते थे, और सरकार उनको खाना वाना देती है, प्रोवाइड करती है, बट आप वहाँ जा नहीं सकते, मतलब उनसे मिल नहीं सकते। तो या मिल अगर दूर से देख भी सकते हो उनको तो आप उनका फ़ोटो वोटो नहीं खींच सकते, अलाउड नहीं है, वो बहुत प्रोटेक्टेड ट्राइब है ऐसा मैंने सुना है। और उनकी कुछ ऐसी जगहें हैं जहाँ पर नॉर्मल लोगों का और टूरिस्ट वगैरह लोगों का जाना मना है।
तो ऐसा है, सुना है मैंने। ये क्या है? अमीनी अस्ता ईस्ट ईस्टर्न जेट्टी। अच्छा, यहाँ से जेट वो ले वो, वो ले सकते हैं, क्या बोलते हैं, फेरी वगैरह जो भी है। ये क्या अमीनी हेलीपैड। यहाँ पर हेलीपैड आपको ज़्यादातर मिलेंगे, क्योंकि अगर कोई भी दिक्कत हो जाती है, कुछ बीमार हो जाता है, कोई सीरियस हो जाता है, तो फिर उसको ना यहाँ से एयरलिफ्ट करके ले जाया जाता है, क्योंकि बाय रोड नहीं जा सकते, रोड तो है ही नहीं, आइलैंड है ना। तो या तो आप जहाज़ से जाओगे, बोट से या उससे जाओगे, या आप हेली हेलीकॉप्टर से जाओगे। जो फास्टेस्ट वे है यहाँ से निकलने का वो हेलीकॉप्टर ही है। अरे वाह, ये तो हेलीपैड के साथ में नारियल लग रहे रे। <laughs> नारियल बहुत है यहाँ पर, जो भी कहो, नारियल की कोई कमी नहीं है। आराम से आप नारियल का मज़ा ले सकते हो। कितने प्यारे प्यारे घर हैं, और पेड़ के नाम पे सिर्फ नारियल के पेड़ है भाई, तो नारियल की कोई कमी नहीं है इधर पे। हम्म, ये क्या है? पॉनमेनी पार्क। हाँ, ये पार्क का देखना चाहिए यार। ये कैसा पार्क है? ये कैसा पार्क है? ये तो खंडर लग रहा है यार। यहाँ क्या पड़ा हुआ है? नारियल। हाँ, ये कौन सी जगह है भाई? क्या ये सही की फोटो है यहाँ की या ये ऐसे ही लोग गए हुए हैं वैसे यहाँ? तो ये बच्ची, अरे ये फॉरेनर लोग कभी भी नहीं मानते, फोटो डालते ही रहते हैं इधर। <laughs> अबे ठीक है, ऐसे कोई बात नहीं, अच्छी बात है, वेरी गुड। अच्छा, रॉकिंग गाइज, ये क्या है? कोई दुकान है? ये है मीरान ऑयल मिल, इसकी भी फोटो नहीं। बीरान पल्ली, बीरान। अभी देखते हैं यहाँ पर कोई स्ट्रीट व्यू देखने को मिलेगा। यहाँ पर ना प्रॉब्लम ये आ रही है कि lakshadweep में स्ट्रीट व्यू बहुत कम मिल रहे हैं। ये शायद यहाँ मिल सकता है, ये नियॉट में है कुछ, देखते हैं। आ, ये नियॉट कोई बिल्डिंग है जिसके आसपास समुंदर है। ये तो बड़ा सुंदर है यार। ऐसा ऐसा नहीं लग रहा जैसे हम लोग जो आई जी I one game खेला था, उसमें कई मिशन में ऐसे मिलिट्री के सीक्रेट बेस होते थे समुद्र के बीच में, वहाँ पर जाना पड़ता था, वो जाता था। इस तरह का दिख रहा है। It's very beautiful, अच्छा है। यहाँ पर सोचो शाम के वक्त, सनसेट के वक्त क्या होता होगा नज़ारा। सुंदर तो भाई है, एकदम पूरा मस्त है। ये क्या है? ये तो कोई व्यू पॉइंट है। यहाँ तो मज़ा आ जाएगा अगर यहाँ का खुल गया ना फोटो। हाँ, यहाँ का फोटो ही नहीं खुल रहा, बताओ। कुछ तो पॉइंट दिया हुआ है यहाँ पर स्ट्रीट व्यू का, but unfortunately it's not opening. चलो ठीक है। ये क्या है? हुजरा पट्टी गवर्नमेंट स्कूल। हाँ, ये गवर्नमेंट स्कूल। अब ये नोटिस किया कि गवर्नमेंट स्कूल के आसपास ज़्यादा हरा है और यहाँ कम हरा है।
गवर्नमेंट स्कूल का कुछ रिव्यू देखते हैं। A school is an educational institute design to provide learning spaces and learning environment for the teaching of student under the direction of teachers. ये क्या है भाई? अरे पता है हमें स्कूल क्या होता है भाई, ये कोई बताने की चीज़ है। मनीष यादव जी ने लिखा नाइस, बट कोई रिव्यू नहीं, नाइस सही है, बढ़िया, नाइस तो नाइस ही है, फिर कोई दिक्कत ही नहीं है। इसको साइड करते। अब हम जाते हैं कहाँ, चलो यहाँ आ गए। अब ये ये जगह तो हमने देख ली थी, और ये तो सूर पूरा शायद पानी से ही ढका हुआ है इनका, हाँ पानी से ढका हुआ है। हाँ ये है agatti. हाँ यहाँ ये मैंने सुना है सबसे ज़्यादा यहाँ पर टूरिस्ट वगैरह सब यहाँ पर ही आते हैं और काफ़ी सही रहता है यहाँ का। ये है kalpeni आइलैंड, lakshadweep, कितना हरा है। और यहाँ पर नारियल के पेड़ नहीं है, यहाँ पर तो कुछ अलग ही पेड़ है भाई। हाँ ये तो पूरा हरियाली है यहाँ पर, मतलब पेड़ है, बड़ी बिल्डिंगें नहीं है यहाँ पर। और ये ये है एयरपोर्ट, शायद यहीं पे है एयरपोर्ट, यही है agatti एयरपोर्ट। भाई आप देख रहे हो ये जितनी पट्टी दिख रही है ना, यही एयरपोर्ट है। मुझे लगता है यहाँ एक से ज़्यादा विमान भी नहीं हो सकते, और यहाँ के लिए ज़्यादा चाहिए भी नहीं। देखो एक यहाँ पर हेलीकॉप्टर है, मतलब फालतू डिस्टर्बेंस नहीं मिलेगी आपको यहाँ पर बड़े बड़े शहरों वाली। और एक प्लेन है यहाँ पर। और ये रहा agatti एयरपोर्ट। अब agatti एयरपोर्ट पे तो हंड्रेड परसेंट बहुत फोटोज होंगे, बहुत। Great people, great food, good life here always. यहाँ पर रिव्यू है। This is also amazing place, but comparing to other island it's most beautiful place. लोग लिख रहे हैं most beautiful, very nice. Most simply built for an airport. There is only one flight per day from Kochi and back, and it's in the after, uh, forenoon. The ticket charge is around five two zero zero. ठीक है। हाँ ये कौन सा प्लेन है भाई? अलायंस एयर। हाँ ये एयर इंडिया की चलाई हुई लोकल फ्लाइट है जो कि ऐसे शॉर्ट डिस्टेंस के लिए जाती है। नाइस, चलो ये हो गया। और हम्म, ये क्या है? रिजॉर्ट है, सी शेल्स रिजॉर्ट agatti. हाँ सुंदर है। रूम कैसे हैं? अरे वाह, रूम तो मस्त है। हाँ लोग मजा कर रहे हैं एकदम बीच पे, बल्ले बल्ले। हम्म नाइस नाइस, वेरी नाइस। तो यहाँ का जो मेन हाईलाइट है ना वो यही agatti ही है, क्योंकि बहुत सारे लोग और दूसरे आइलैंड पे जाते भी नहीं है, मतलब मोस्टली नहीं जाते, वो यहीं पे अपना घूम के घर निकल लेते हैं, जिसमें कोई बुराई नहीं है, अच्छा ही है। आप ज़्यादा अगर एडवेंचरस नहीं हो, ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं करना चाहते तो इट्स वेरी नाइस। ये क्या है? Lakshadweep स्कूबा डाइव। हाँ यहाँ तो स्कूबा डाइव का कोई सेंटर है। The equipment was well maintained and in good condition. हाँ देखो ये स्कूबा डाइव कर रहे हैं लोग। अरे अरे अंदर है तो यार समुद्र के। <laughs> अरे सही है यार, ग्रेट एक्सपीरियंस। मतलब यहाँ जो भी लोग जा रहे हैं सब मज़ा तो कर रहे हैं, उसकी तो पूरी पक्की गारंटी है। ऐसा नहीं है कि मज़ा नहीं आ रहा लोगों को, लोगों को मज़ा पूरा आ रहा है। तो मैं थोड़ा गायब हो जाता हूँ और मैं आपको ध्यान दिलवाता हूँ आपके मैप पर, ठीक है। बीच में आ जाऊँगा मैं, फिर ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। तो ये देखिए, और चलते हैं इधर पे थोड़ा। ये क्या है? अंधान beach. ये क्या है? अंधान beach, ये तो कोई जगह लग रही है, मतलब कोई ऐसा प्राइवेट। आ नारियल की पुड़ियाएं, पता नहीं क्या है ये, नारियल की पुड़िया है क्या ये है? कितना छोटा है ये, यूजुअल नारियल से छोटा लग रहा है मुझे, है ना? ये क्या है? आ यहाँ पर किसी ने स्ट्रीट व्यू डाल रखा है क्या? शायद यहाँ मिलेगा, क्योंकि ये मेन जगह है, तो यहाँ पर मेरे हिसाब से स्ट्रीट व्यू मिलना चाहिए। हम्म इसको उठा के देखते हैं कहाँ पर मिलेगा। और यहाँ तो कोई रोड ही नहीं है। ये रोड है वैसे, पर इसमें स्ट्रीट व्यू ना, हाँ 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 ये रहा एक, पर ये खुलता नहीं। यहाँ देखते हैं एयरपोर्ट का कोई स्ट्रीट व्यू मिलेगा क्या? सही, एयरपोर्ट कोई स्ट्रीट नहीं है, बट ठीक है, मिलेगा क्या? नहीं है, कोई नहीं कोई नहीं। अब यहाँ थोड़ा सा ऊपर चलते हैं, लगून beach, ये स्कूबा डाइविंग पॉइंट है, यहाँ पर लोग करते हैं और यहाँ पर स्नॉर्कलिंग करते हैं। ओ, मोदी जी ने यहीं की थी क्या? यहीं की होगी शायद, देख लेते हैं। चलो मैं वापस आ जाता हूँ, अब आ गया मैं वापस। तो यहाँ पर स्नॉर्कलिंग करते हैं लोग। यहाँ की फ़ोटो डाली है क्या? रेखा देवी, रेखा देवी ने कुछ नहीं डाला, बस स्टार दिए हैं। ऐश्वर्या आयशु ने, रणधीर सिंह जी ने लिखा है ओशाम प्लेस। वो अरे मोदी जी यहीं आए थे बे, मोदी जी यहीं आए थे। अरे वाह, मोदी जी की फोटो वीडियो डली हुई है यहाँ, सच में?
lakshadweep की सुंदरता।
अरे वाह वाह, इसका मतलब यहीं आए थे Modi ji. Very good, very nice. चलो बढ़िया, मोदी जी की जगह पर आए हम, यहाँ पर आए थे मोदी जी, अब हम भी आए, अच्छी बात है। ये क्या है? हाँ, अरे वाह भाई, हाँ अब यहाँ पर देखते हैं ये क्या है, चलक्कड़ beach. हम्म, तो मेन फंडा यही है। ये क्या है, आंगनवाड़ी सेंटर टू? अच्छा, यहाँ पर आंगनवाड़ी भी है, बच्चों को पढ़ाने के लिए। छोटे छोटे बच्चे आते होंगे यहाँ पर। क्या लिखा है, आंगनवाड़ी सेंटर। हाँ, सर्व शिक्षा अभियान का लोगो लगा हुआ है। हाँ सही है, वेरी गुड।
हम्म देखते हैं यहाँ पर आंगनवाड़ी सेंटर नंबर वन, ये एक और आंगनवाड़ी है, ये ज़्यादा मॉडर्नाइज्ड है। देखो ना, एकदम ऐसा लग रहा है प्राइवेट स्कूल हो बच्चों के लिए, काफ़ी मॉडर्न। अरे ये तो वो है ना ऑगी और कॉकरोच वाला <laughs> ये कार्टून है, मॉडर्न कार्टून लगा रखी है। नाइस। ये क्या है? फायकुल्ली beach सॉकर एरेना। हाँ ये क्या, agatti कावराती फेरी। अच्छा ये फेरी का रूट है। ओ ये रूट है, कहीं जाता है ये, ऐसे करके ऐसे करके ऐसे करके, यहाँ से हो गया, यहाँ से हो गया, यहाँ से हो गया। ओ इतना दूर जाता है ये। ओ यहाँ तक आता है ये, कवरत्ती, कवरत्ती तक आता है, मतलब यहाँ से ये कवरत्ती तक आता है। ये कदमत अमीनी तो पानी है ना ये, तो यहाँ से यहाँ तक आता है। तो चलो हम भी कवरत्ती पहुँच जाते हैं अब। ये क्या है? कवरत्ती सोलर हेलीपैड है पहले तो ये। हाँ ये है कवरत्ती का हेलीपैड। बहुत छोटी सी जगह है, एक हेलीकॉप्टर उतरने की जगह है। और हाँ ऐसा दिखता है ये, काफ़ी बिल्कुल नेचर के एकदम क्लोज है। यहाँ लोगों ने अभी तक कोई डिस्टर्बेंस की नहीं है। हाँ इसके अंदर ऐसे घुस सकते हैं। एक हेलीकॉप्टर हमेशा रहता है यहाँ पर, आराम से आइए। इंडियन कोस्ट गार्ड के वो भी हैं, अरे वाह, हेडक्वार्टर्स इंडियन कोस्ट गार्ड के होंगे ही वहाँ पर, तो खैर कोस्टल लाइन है तो हो गई। Thank you Indian coast guard, Indian army, very good. चलो यहाँ एक जैसी फ़ोटो है, ठीक है, समझ में आ गया कैसी जगह है ये। ये जो है ना कवरत्ती, ये थोड़ा सा मेरे को लग रहा है कि गवर्नमेंट के ऑफिसेस वगैरह यहाँ पर ज़्यादा है। और ये ये जो एरिया है पूरा, ये सोलर पावर स्टेशन है, यहाँ पर प्लांट पवन हंस हेलीपैड, हाँ यहाँ पर ये शिप रेक शोर, यहाँ पर टूटे हुए जहाज शायद रहते होंगे। Kavaratti coast guard station, government की जितने ऑफिसेज वगैरह है, वहाँ की जो डिफेंस पर्सनल है उनके शायद जो भी ऑफिसेज होंगे I think वो कवरत्ती में ही होंगे, क्योंकि ये जगह ऐसी लग रही है। देखो ये वाला पूरा पार्ट नेचर वाला नहीं है, पूरा ऐसे वाला है, मतलब ऑफिसेज वगैरह वाला जो है। ये कोस्ट गार्ड का हाउसिंग, हाँ तो कोस्ट गार्ड के सारे वो यहीं हैं कवरत्ती, कवरत्ती मैं सही प्रोनाउंस कर रहा हूँ ना, हाँ कवरत्ती। हाँ चलो यहाँ पर हेवन स्ट्रीट beach भी है, अच्छा आगे चल के बीच वगैरह भी है। वॉक वे टूरिस्टिंग पॉइंट, ये देखते हैं। हम्म, वाह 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 वाह। हम्म, ये क्या है? पत्थर पड़े हुए हैं, ये क्या है? अरे वाह, ये ये कब का वक्त है पता चल पाता तो कितना अच्छा होता ना, क्योंकि इस टाइप का वक्त मेरे को बड़ा पसंद है। ये शायद शाम के चार बज रहे होंगे, गोल्डन आवर बोलते हैं ना उसको, ये सबसे सुंदर लगता है मुझे। ये जनवरी 2019 की डाली हुई फ़ोटो है, बट पता नहीं है ये टाइम क्या है, टाइम काश पता चल पाता तो अच्छा रहता। खैर जो भी हो, इसका मतलब ऐसा मौसम वहाँ पर होता है। Very nice.
यहाँ पर रहने वाले लोगों का कितना मज़ा आता होगा ना, कितना मस्त रहता होगा। चलो मैं सारा ध्यान आपका यहाँ पर लगवाता हूँ। यहाँ पर रहने वाले लोगों के मज़े आ जाते होंगे। वैसे वो ऐसा लगता होगा कि यार वो मॉडर्न मॉल वगैरह वो सब नहीं है, वो सब नहीं है, बट फिर भी एक शांति का माहौल रहता होगा। ये क्या है? Amul cooperative supply and society. अच्छा अमूल वहाँ भी है। <laughs> अरे वाह भाई वाह, अमूल तो यहाँ, अरे रे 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 क्या बात है, दूध मिलता है यहाँ पर। दूध की तो खैर कमी नहीं होगी। वेरी गुड, दूध ही दूध है भाई, दूध ही दूध है। आगे बढ़ते, ये फिर नारियल के वो रिजॉर्ट वगैरह बहुत है यहाँ पर, नॉर्मल लोग रहते हैं और रिजॉर्ट वगैरह हैं घूमने वूमने के लिए, जैसे किसी भी टूरिस्ट प्लेस पे होता है उसी तरीके से मेरे को देखने को मिल रहा है यहाँ पर। ये स्टेडियम भी है यहाँ, ये कवारती में है ना हम लोग? हाँ कवारती, कवारती का स्टेडियम है यहाँ पर। अब क्योंकि यहाँ पर गवर्नमेंट के वो सब हैं तो यहाँ पर स्टेडियम वगैरह भी होगा, परेड वगैरह होती होगी। अरे स्वतंत्रता दिवस, इंडिपेंडेंस डे की परेड होती है यहाँ पर, वाह बढ़िया, एक अलग सी छोटी सी दुनिया बना रखी है उन्होंने। अरे वाह, पुलिस वाले लोग, हाँ ये लोग सब lakshadweep के पुलिस वाले हैं, ऑफिसर्स हैं, पीछे युवा हैं, वेरी नाइस। ये 2020 की है इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशन, हाँ चार साल पहले की है ये फ़ोटो। यहाँ आर्मी के लोग भी दिख रहे हैं मुझे, और पुलिस वाले भी दिख रहे हैं यहाँ पर, नेवी के लोग भी दिख रहे हैं यहाँ पर मुझे, और पॉलिटिशियंस भी दिख रहे हैं, और इसमें हंड्रेड परसेंट कोस्ट गार्ड के लोग भी होंगे। हम्म, हाँ यहाँ पर आईपीएस ऑफिसर्स भी हैं, डीएसपीज भी हैं, वेरी नाइस। अच्छा चलो ये तो पूरा परेड वगैरह है। हाँ स्टेडियम वगैरह होना चाहिए ना, मतलब कोई गवर्नमेंट ऑफिसेज वगैरह इस जगह पे होते हैं ना ज़्यादातर, वहाँ पर आपको ये स्टेडियम वगैरह भी मिलता है क्योंकि उनकी परेड वगैरह वो सब चीज़ वहाँ होती है। आ, ये क्या है, district institute of education and training. अच्छा हायर एजुकेशन के लिए क्या है वहाँ पर, वो मैंने थोड़ा देखा नहीं। नर्सिंग कॉलेज है यहाँ पर, हाँ ये नर्सिंग कॉलेज है, वेरी नाइस। हम्म, क्या लिखा हुआ है, सोक्रेती क्या लिखा हुआ है। हाँ पढ़ाई वगैरह भी सही होती है यहाँ, हायर एजुकेशन भी है, नर्सिंग पढ़ सकते हैं आप। और ये क्या है, शांति पथ रोड, क्या यहाँ पर हमें कोई स्ट्रीट व्यू मिलेगा? हालांकि स्ट्रीट कम ही है बट स्ट्रीट व्यू इतना नहीं है। यहाँ पर कुछ एक मिला है, आ ये शॉपिंग वगैरह भी है यहाँ तो, लेकिन पोस्ट ऑफिस, हाँ यहाँ का फ़ोटो, फ़ोटो की बहुत कमी है। ये हेलीपैड है यहाँ का, मैंने बोला ना यहाँ पर हेलीपैड ज़रूर मिलेगा क्योंकि इमरजेंसी में किसी को एयरलिफ्ट ही किया जाता है। चलो यहाँ कॉलेज है एक, एंड्रॉट में कॉलेज है, एंड्रॉट। कवरट्टी हम हो गए। अब हम चलते हैं kalpeni, और यहाँ पर बहुत सारे वो हैं स्ट्रीट व्यू वाले डॉट्स। हाँ kalpeni, यार ये पानी तो बड़ा साफ लग रहा है। ये क्या है इसके अंदर, मछलियाँ हैं क्या? हाँ दोस्तों ये मछलियाँ हैं शायद अंदर। हम्म, काफ़ी हाई क्वालिटी फोटो है, nice. Ayesha's jewellery store, jewellery के स्टोर बहुत है यहाँ पर। ये क्या है, डॉट पे ये kalpeni लिखा हुआ है और यहाँ पर kalpeni का beach है। हाँ ये kalpeni beach है। हाँ मस्त लोग बैठे हैं समुद्र के किनारे, मजे ले रहे हैं। हम्म, ठीक है। अब kalpeni की और जगह देखते हैं, इसमें क्या है, ऑफिस ऑफ पोर्ट असिस्टेंट। अच्छा पोर्ट असिस्टेंट का ऑफिस है ये, देखते हैं क्या लिखा है। Okay, office of the port assistant, UT of Lakshadweep Kalpeni, संघ राज्य क्षेत्र lakshadweep kalpeni. अच्छा ठीक है, वेरी गुड। हाँ ये तो जैसे नॉर्मल गवर्नमेंट ऑफिस होते हैं। और यहाँ पर अभी भी सी एफ एल यूज़ हो रही है, एल ई डी यूज़ नहीं हो रही। बिजली बचाओ, एल ई डी लगाओ। खैर गवर्नमेंट ऑफिस में तो अभी भी सी एफ एल है, बदली नहीं है, बदल जाएगी। आगे चल के देखते हैं kalpeni, हाँ, ये तो देख लिया हमने ना, kalpeni का डॉट तो देख लिया। अब देखते हैं थोड़ा और, ये क्या है, मस्जिद वगैरह भी है यहाँ पर। और गवर्नमेंट नर्सरी स्कूल, आई आंगनवाड़ी, मतलब बच्चों का, छोटे बच्चों का। हाँ नाइस नाइस। ये क्या kalpeni लाइट हाउस देखने वाली जगह है भाई, लेकिन किसी ने फ़ोटो नहीं डाल रखी है। आ, है दो सौ तेरह फ़ोटो है। ये लाइट हाउस है, यहाँ से लाइट जलती है ऐसे, तो वो पता चलता है जहाज़ों को कि ऐसे यहाँ आना है। ये लाइट हाउस में अंदर चढ़ने की जगह, वेरी नाइस। इस पर तो ऊपर चढ़ के हल चिल्ला, मैं आ गया। ये एक हेलीपैड जो कि अनिवार्य है, बिल्कुल होना ही है। ये kalpeni beach का, ये तो शायद देख लिया हम, नहीं ये नहीं देखा था। ये kalpeni beach, यार क्या जगह है ये, क्या जगह है, क्या जगह। ये क्या पड़ा है देखो, ये ये वो है कोकोनट ऑयल की बोतल, और ये दारू की बोतल है, और ये पानी की बोतल है, और ये चप्पल है। आपको पता है समुद्र में इतना वेस्ट, प्लास्टिक वेस्ट तैरता रहता है, क्योंकि लोग ना, देखो ये काम नहीं करना चाहिए बिल्कुल भी। अगर आप कहीं भी जाओ ना तो प्लीज़ ये प्लास्टिक मत फेंको, क्योंकि प्लास्टिक ऐसी चीज़ है ना, ये गलती नहीं है यार, मतलब सड़ती नहीं है तो फिर ये पड़ी रहती है। देखो अब ये जो ये जो पड़े हैं, ये नारियल जो पड़ा है, ये तो ये तो हो जाएगा डिकम्पोज, लेकिन ये चप्पल अप्पल जो लोगों की रह जाती है ना, ये नहीं होती है। हालांकि बहुत साफ है, कोई दिक्कत नहीं है ऐसी, मस्त है एकदम, घूमने लायक जगह है। ये क्या है? ओए, ये तो शायद हमने देख लिया था ना। हाँ ये नहीं, नहीं ये नहीं देखा था। हम्म ये तो शायद किसी की उतारी हुई चप्पलें हैं, पड़ी नहीं है ये लोग, ये तो उतारी हुई चप्पल है। हाँ ये उतारी हुई चप्पल है, फेंकी हुई नहीं है। फेंकी हुई चप्पल तो एक होती है, ये तो किसी ने उतारी है। ये लगता है जिसने फोटो खींची है उन लोगों ने चप्पलें उतारी हुई है यहाँ पर। हम्म साफ है यार फोटो, जो भी कहो। ये सब पत्थर है और ये समुद्र है, ये इसके किनारे पे लगाए हुए हैं ताकि लहरों को रोके, ये सब लहरों को रोकते हैं। देखो क्या साफ समुद्र है यार, वेरी ब्यूटीफुल। यहाँ पर एक मचान जैसा बना हुआ है नारियल के, यहाँ तो आराम से तीन चार घंटे बिताओ, आराम से घूम के फिर निकलो यहाँ से। वेरी नाइस, वेरी नाइस। एक छोटा टापू वहाँ सामने भी है, दिख रहा है छोटा टापू। चलो ठीक है, kalpeni beach देख लिया, kalpeni beach. अब कहाँ चलना है अब? हाँ उसके बाद तो शायद ये शुरू हो जाता है मालदीव्स। ये कौन सी है? सुहेली पार, सुहेली पार, हाँ सोलर प्लांट है यहाँ पर, इंस्टॉल बाय अग्नि। अच्छा एक सोलर प्लांट है यहाँ पर। और ये अच्छा सोलर प्लांट अगर यहाँ पर है तो बिजली कहाँ डिस्ट्रीब्यूट होती होगी, क्योंकि आसपास तो कुछ है नहीं। क्या नीचे से तार जाता है क्या, कैसे क्या होता है, कुछ समझ नहीं आ रहा मुझे। ये क्या रब्बानी लैंड, रब्बानी लैंड है ये, नेशनल फॉरेस्ट। और यहाँ पर इन्होंने चलो सोलर प्लांट लगाया हुआ है, मुझे समझ आता है, बट ये बिजली डिस्ट्रीब्यूट कैसे करते होंगे, क्योंकि इनके आसपास तो कोई वो भी नहीं है। एक ये हो सकता है कि ये यहाँ से एक तार इन्होंने बिछा रखा हो समुद्र के नीचे से, जो कि बहुत मुझे तो कम ही चांसेस लग रहे हैं। और कवरत्ती जहाँ पर सारे गवर्नमेंट ऑफिस हैं वहाँ पर इन्होंने दिया हो, या kalpeni तक भी। ये डॉट क्या है बीच में, समुद्र के बीच में कौन डॉट डाला रे? हाँ ये तो गलत है, ये तो समुद्र के बीच में ये तो है नहीं, ये तो ऐसी झूठ है। खैर तो ये हमने देख लिया दोस्तों lakshadweep. और यहाँ पर ये मिनी कॉय क्या है, मिनी कॉय क्या है, what is mini coy? अरे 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 यहाँ तो बहुत कुछ है यार, अभी बस नीचे भी, kalpeni के नीचे भी है Minicoy, Minicoy island light house, Thundi beach, Thundi ठंडी बीच है, ठुंडी बीच है, पता नहीं क्या है, ठुंडी बीच। अरे यार ये तो सही है यार, ये मतलब लास्ट पॉइंट है lakshadweep में, जैसे आप नीचे नीचे आते जाओगे तो ये मिनिकॉय आपको लास्ट में पड़ेगा। मुझे बस मेरे हिसाब से यहाँ जाना भी काफ़ी महंगा होगा और यहाँ तक पहुँचना भी मुश्किल होगा, क्योंकि यहाँ तो कोई एयर मतलब फ़्लाइट वगैरह जाती नहीं होगी, यहाँ तो आपको बोट से या जहाज़ से ही जाना पड़ता होगा, जो भी है। वेरी नाइस हाँ यहाँ जहाज़ से जाते हैं। हाँ जहाज़ से जाते हैं यहाँ पर। जहाज़ से जा रहे हैं और टाइम लगता होगा बहुत अच्छा खासा यहाँ पर पहुँचने में। पर ये सुंदर भी उतना ही है। सोलर प्लांट भी है यहाँ पर ठुंडी बीच में और सुंदर है। ये तो एकदम ही एकांत पे है। छोटा सा एक आइलैंड है, किसी ने ड्रोन शॉट भी डाले हैं। ओह, ये क्या है? D G P S radar light house island Minicoy. अरे वाह, गाड़ियाँ वाड़ियाँ सब हैं, स्कूटी है, पेट्रोल कैसे डलवाती होंगी वही। <laughs> पेट्रोल स्टेशन है क्या इधर? पेट्रोल स्टेशन, पेट्रोल पंप, हाँ सब होगा। Vikings beach, light house road. अब यहाँ देखते हैं कितना वो है। ये सोलर प्लांट, अच्छा सोलर प्लांट बहुत है यहाँ पर, क्योंकि हाँ ठीक है, धूप अच्छी आती होगी तो बिजली के लिए यही है अब सोलर की। ये क्या है? Bandaram coconut forest. Coconut, coconut का पूरा जंगल है भाई, नारियल जितना लेना लो। Holiday complex, Fishman island inn, temporarily closed. Lakshadweep resorts and hotel, हाँ यहाँ पर होटल वगैरह है मिनिकॉय में। और काफ़ी चीज़ें हैं यहाँ तो यार, छोटी जगह लेकिन काफ़ी कुछ है। यहाँ पर कोई स्ट्रीट व्यू देखने को मिलेगा क्या? कोई स्ट्रीट व्यू नहीं है। जवाहर नवोदय विद्यालय मिनिकॉय, ओ नवोदय विद्यालय भाई यहाँ तो। ये सही है, ये बहुत ही बढ़िया है, बच्चे पढ़ सकते हैं एटलीस्ट। हाँ, take care of yourself, please use hand sanitizer, come to learn, go to service. हाँ very good, tobacco free zone. हाँ ये मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था, लेकिन यहाँ पर नवोदय विद्यालय है जो कि बहुत अच्छी बात है। मिनिकॉय में यहाँ कौन बच्चे पढ़ते होंगे मिनिकॉय में? जो यहाँ रहते होंगे वही ना, देखो बच्चे हैं वही पढ़ते होंगे यहाँ पर। और वो दुनिया में कहीं जाते होंगे और क्या बोलते होंगे, आप कहाँ से आए हो, कहाँ पढ़े हो? बोलते हो मिनिकॉय। ये कहाँ पर है? <laughs> बोले lakshadweep, ये कहाँ पर है? <laughs> ऐसे बोलते होंगे लोग। इन लोगों को ये सब तो करना, हालांकि आसपास में अगर कहीं रहेंगे तो उतनी दिक्कत नहीं आती, साउथ में लोगों को पता है, बट अगर ये नॉर्थ साइड में कहीं जाए तो lakshadweep, अब तो lakshadweep बहुत पॉपुलर हो गया है, तो सब जान गए इसको। अच्छी बात है, यहाँ का डेवलपमेंट वगैरह भी अच्छा होगा, अच्छी बात है, नाइस, यहाँ के लोगों के लिए फ़ायदा रहेगा। चलो ये तो रहा, काफ़ी कुछ है यहाँ पर, काफ़ी कुछ है। मिनिकॉय आइलैंड कैफ़े वगैरह भी है, कैफ़े देखिए क्या कैफ़े में, ओहो लोग मज़ा ले रहे हैं, फूड, ठीक है, नाइस। कैफ़े में तो कैफ़े वाली चीज़ें मिलेंगी। ये क्या है? मालिकू साल्ट मार्शेस। ये क्या है? थेलेफोले टी शॉप, थेलेफोले, थेलेफोले tea shop, best tea shop at Minicoy.
हम्म ये टी शॉप है। भूख बढ़ गई यार समोसे देख के, समोसे की फोटो डाल रखी है, समोसे, वाह वाह। ये क्या है, कौन सी मिठाई है, कौन सी मिठाई है? कोई पपड़ी चाट लग रही है। हम्म, चाय, चाय दोस्तों, चाय, वेरी नाइस। चलो ये तो रहा हमारा मिनिकॉय और मिनिकॉय आइलैंड और ये सब है, फोटो भी है। हाँ ये है मिनिकॉय आइलैंड की फोटो। ये किसी ने देखो सेल्फी स्टिक से प्रॉपर गियर से ली है, थ्री सिक्सटी कैमरा है। ये ऐसा लग रहा है जैसे गेम में आ, फोटो, वाह बेटे वाह, क्या बात है, क्या फोटो है। हम्म, ये ये कौन सा है, ये कौन सा है? लेमन ग्रास है क्या? नहीं। ये झंडा लगाया हुआ है। ये काफ़ी पॉइंट्स हैं यहाँ पर देखने के लिए, ये तो देख लिया हमने। अम, हाँ ये यहाँ पर नॉर्मल घर बहुत है मिनिकॉय में। नॉर्मल घर जैसे हमारे घर हैं बहुत कंजस्टेड वगैरह, जैसे उस तरह के घर यहाँ पर बहुत है मिनिकॉय में। ये मैंने और मतलब lakshadweep के और किसी जगह पर नहीं देखा, वहाँ पर छोटे छोटे से हैं। मुझे लगता है प्रॉपर रहने वाली जगह, हाँ देखो यही प्रॉपर रहने वाली जगह है। एक चीज़ और पता चली कि जो मिनिकॉय जगह है lakshadweep की, जो सबसे डाउन में है, वहाँ पर ज़्यादा बसावट है और अर्बन पॉपुलेशन काफ़ी है यहाँ पर। मैं इसलिए कह सकता हूँ क्योंकि देखो यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया भी है, यहाँ पर एस बी आई भी है, इसका मतलब समझे दया, एस बी आई है यहाँ पर, स्टेट बैंक का ए टी एम है, वेरी गुड। हाँ यहाँ मेरे, मेरे हाँ ये पायरेट्स क्या लिखा हुआ भाई, समुद्री लुटेरे आते क्या इधर? ये पोर्ट भी है देखो, मिनिकॉय पोर्ट गवर्नमेंट। हाँ ये ये जगह है सही, यहाँ आपको सारी फैसिलिटी मिलेंगी। देखो यहाँ पर जहाज वहाज भी आते होंगे। क्या लिखा है ये? कवरत्ती, हाँ कवरत्ती से आता है ये। यहाँ पर ये कोई मैप भी है, वो किसी ने वहाँ से टूरिस्ट वाले इंसान ने किसी डाला हुआ है शायद ये। सैंड शेल, सैंड कोरल, कहाँ कहाँ मिनिकॉय में क्या क्या मिलेगा क्या क्या नहीं मिलेगा वो सब बेवरा है। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। मिनिकॉय पोर्ट ने डाला हुआ है ये, नाइस। हम्म, ये क्या फैलसरी क्या? हाँ तो ये जो जगह है मिनिकॉय, ये पूरी घिरी हुई है और यहाँ पर सब कुछ है। मुझे सबसे ज़्यादा समृद्ध यही पॉइंट लगा ये lakshadweep में। और ये lakshadweep मेन lakshadweep जिसे हम जानते हैं, कवरत्ती, agatti, अमिनी, बित्रा, चेतलात, किल्तन, उसके बीच में है ये मिनिकॉय पोर्ट और ये मिनिकॉय जगह। उसके बाद से दोस्तों ये शुरू हो जाता है मालदीव्स। हाँ ये मालदीव्स है। यहाँ तो फिर खैर है ही, बस मालदीव ही है जो, ये तो जूम भी नहीं हो रहा। हाँ तो ये ये पूरा नीचे तक यहाँ मालदीव है। हालांकि क्षेत्रफल के हिसाब से देखा जाए तो आ, मालदीव काफ़ी बड़ा है।
हाँ, पर ये हमारा देश नहीं है, हमारा देश तो यहाँ है। ठीक है दोस्तों, तो 40 मिनट हो चुके हैं और मैंने आपको मोटा मोटी दिखा दिया कि lakshadweep कैसा है, क्या क्या कर सकते हैं वहाँ, क्या क्या मतलब पूरा एक्सप्लोर किया Google Map के ट्रिप में जैसे मैं करता हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और बताएं मैं अगली कौन सी जगह पर जाऊँ। तो मैं बहुत सारी जगह और जा सकता हूँ, अलग अलग जगहों पर तो मैं जाता ही हूँ। बहुत सारे लोग डिमांड कर रहे थे कि सागर भाई बनाओ आप Google Map की ट्रिप, कहीं जगह ले जाओ, तो मैं सोचा lakshadweep लेके चलता हूँ आप लोगों को। ओके, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye, tata. Subscribe और कमेंट सेक्शन में बताओ अगर आपने ये वीडियो पूरी देखी है तो।